हंगामे की ये तस्वीर पटना में स्थित JTU MLC गुलाम रसूल बलियावी के घर के बाहर की है दरसल टीटी अभियर्थियों ने उनके घर का आज घहराओ कर दिया जिसके बाद हंगामे की स्थिति बन गई दो टीटी के साथ इंसाफ करो और दो टीटी का रिजल्ट जारी करो हमारी मांगे पूरी करो बतायचा रहा है कि उर्दू टीटी के अभियर्थियों ने रिजल्ट जारी करने की मांग को लेकर आंदोलन शुरू कर दिया है इसी गड़ी में इन अभियर्थियों ने गुलाम रसूल बलियावी के घर का घहराओ कर दिया आठ सालों से सिर्फ आशवासन रिजल्ट देने का आशवासन आज देंगे कल देंगे परसू देंगे उर्दू बंगला टीटी टूमी द्ध वारों को रिजल्ट देकर मरिट लिस्ट में आम आने के बाद में फ्यल कर दिया गया तो बच्चा भी माहें महीना रहता है कोई छूलह सत्रह भीस महीना हो सकता है मुह मंतरी निटिश कंटरी जी जी आठ साल दो साल एक साल वह भी माहके पेट में 11 महीने 14 मेन 20 महीना रहते होंगे अरे यार खाना दे करके छीना है खाना दे करके छीना मेरे रिजल्ट के उपर में ओपीनियन सरकार का आ चुका है मेरे रिजल्ट के उपर में विभाग का लेटर निकल चुका है मेरे विभाग के उपर में बिहार सरकार का जो भी प उदर हंगामी के सूचना के बाद अस्थानिय पुलिस मौके पर पहुंची और अभ्यर्थियों को शांत कराने की कोशिश शुरू हो गई दरसल इससे पहले भी TET, CTET यवं STET पास अभ्यर्थि भी अपनी मांगों को लेकर आंदोलन कर चुके हैं और सरकार के सामने अपनी मांगों को रख चुके हैं यां सरकार होश वे आओ यां सरकार होट के मनमानी नहीं चलेगे क्या सोचा बतना सिक्षा मदरी मुर्दापाद मुर्दापाद यहार बोर्ड होश व्याओ यहार बोर्ड होश व्याओ इसमाचे बोह है दो टेठी के साथ इनसाफ करो और दो टेठी का रिजल्ट जारी करो हमारी मांगे पूरी